प्रिय छात्रों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपका अपना खूबसूरत सा चैनल Ramanujan Academy Lohara. आज हम पढ़ेंगे अध्याय 1 बहुपद Polynomial. जब मैं 10th Maths का वीडियो बनाना स्टार्ट किया था, ग्राफीय विधि से स्टार्ट किया था और उधर हम उसको समांतर श्रेणी तक कंप्लीट कर चुके हैं, तो चैप्टर 1 छूट गया था। तो चैप्टर 1 का वीडियो हम आज से, आज से स्टार्ट करेंगे और जैसे ही अध्याय 1 हमारा कंप्लीट होता है तो फिर हम उधर का जो चैप्टर बचा हुआ है, मतलब चैप्टर 5 अनुपात और समानुपात, फिर उसको उधर कंटिन्यू जारी रखेंगे। तो आज हम पढ़ेंगे बहुपद। तो बच्चों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे हम वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा। ठीक, तो चलिए देखते हैं बहुपद। तो सबसे पहले ध्यान देंगे, बहुपद में मैं आपको बेसिक से बताऊंगा, अर्थात जब हम क्लास नाइन्थ में भी हम इसको पढ़ चुके हैं। तो क्लास नाइन्थ में हम क्या-क्या पढ़े थे, बहुपद में जोड़ना पढ़े थे, घटाना पढ़े थे और उसको गुणा करने के लिए सीखे थे। ठीक, और इसमें पढ़ेंगे हम भाग देना। तो सबसे पहले देखते हैं कि बहुपद होता क्या है। बहुपद के नाम से ही हम इसका परिभाषा निकालते हैं। बहुपद को हम दो पार्ट में तोड़ेंगे तो ये क्या होगा, बहु प्लस मिलेगा हमें पद। ठीक, बहु मतलब होता है बहुत, बहु मतलब क्या होता है, बहुत। तो पद, बहुत सारे पद होते हैं, उसे क्या कहते हैं हम, बहुपद कहते हैं। जैसे कि ये टू एक्स प्लस वन, ये क्या है, एक बहुपद है। और एक्स ले सकते हैं हम x square plus two x plus three, ये भी क्या है हमारा बहुपद है। तो देखिए इस व्यंजक को देख के हम बहुपद का परिभाषा इस तरह से और निकाल सकते हैं। ठीक, एक परिभाषा होगा अधिक बहुत सारे पद होते हैं उसे क्या कहते हैं हम, बहुपद कहते हैं। ठीक, दूसरा बहुपद देखिए नॉर्मली ये चर राशि है और ये अचर राशि है, तो चर और अचर राशि से मिलके बना होता है बहुपद। एक बात और ध्यान देंगे, बहुपद में चर राशि का जो घात रहता है वो पूर्ण रहता है। क्या रहता है, पूर्ण। अब पूर्ण और अपूर्ण क्या होते हैं, जैसे कि 1 है, 2 है, 3 है, मतलब 1 2 3, फिर इधर जितना भी हम अंक लिखते हैं उसे हम पूर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं, पूर्ण। ठीक, इसे क्या कहेंगे हम, पूर्ण कहेंगे। अब अपूर्ण देख लेते हैं, अपूर्ण क्या होता है, अपूर्ण में आ जाता है जैसे वन बाई टू हाफ, इसको क्या कहेंगे हम, अपूर्ण कहेंगे। तो बहुपद में चर राशि के घात में पूर्ण संख्या रहता है। ठीक, जैसे कि यहाँ पे 2 है तो यहाँ पे कुछ नहीं मतलब 1 है। ठीक, तो एक चीज़ और ध्यान देंगे, बहुपद का जो घात होता है वो घटते क्रम में रहता है। जैसे कि यहाँ पे x के घात में 2 है, फिर यहाँ पे x के घात में 1 है, फिर इधर 0। तो चलिए जो जो पॉइंट मैं आपको बताया हूँ उसे लिख लेते हैं। पहला, बहुपद चर और अचर राशि से मिलकर बना होता है, अचर राशि से मिलकर बना होता है। दूसरा, ठीक, क्या लिखेंगे? चर राशि के घात में पूर्ण संख्या होती है, चर राशि की घात में पूर्ण संख्या होती है। क्या होती है? पूर्ण संख्या होती है। और तीसरा, चर राशि का घात, चर राशि का घात घटते क्रम में रहता है, घटते क्रम में रहता है। ठीक, इस तरह से क्या करते हैं हम बहुपद को पहचान सकते हैं। क्या क्या बहुपद में चर और अचर पद रहते हैं, ठीक, और चर राशि की घात में पूर्ण संख्या होती है। यदि चर राशि की घात में अपूर्ण संख्या, मान लीजिए दो एक्स की घात में वन बाई टू प्लस ये वन है, तो इसको हम बहुपद नहीं कहेंगे। समझ आया? इसको हम बहुपद नहीं कहेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे चर राशि के घात में अपूर्ण संख्या है। ठीक, तो ये तीन पॉइंट आप याद रखेंगे। अब हम देख लेते हैं जो नाइन्थ में पढ़े थे, बहुपद को जोड़ना, घटाया कैसे जाता है और उसे गुणा कैसे किया जाता है। थोड़ा सा एक एक क्वेश्चन देख लेते हैं उसके लिए, उसके बाद हम देखेंगे भागफल विधि। ठीक, तो ध्यान दीजिए, बहुपद को जोड़ा कैसे जाता है, उसे घटाया कैसे जाता है और उसे गुणा कैसे किया जाता है, इसे हम नाइन्थ में पढ़ चुके हैं, फिर भी इसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। तो इसके लिए पहला क्वेश्चन है, इन दोनों को हमें जोड़ना है, तो यहाँ पे व की जगह लगा दें हम प्लस का चिन्ह। ठीक, तो इस दोनों का ब्रैकेट ओपन करते हैं तो ये होगा x प्लस टू और ये होगा x प्लस फोर। एक्स और x को जब जोड़ते हैं, ध्यान दीजिए, x और x को जब जोड़ते हैं तो ये होता है टू एक्स और फोर और टू को जोड़ेंगे तो ये होगा सिक्स। ठीक, ये हो गया जोड़ना। अब इसको क्या करते हैं हम, इसमें से इसको माइनस करेंगे, तो यहाँ पे व की जगह लगाएंगे हम माइनस का चिन्ह। ठीक, अब जैसे यहाँ पे माइनस का चिन्ह लगाएं तो इधर यदि पद अधिक है, मतलब यहाँ पे एक दो और तीन पद है, तो सामने में क्या हम इसको क्या करेंगे, ब्रैकेट के अंदर में बंद करेंगे। ठीक, तो चलिए इसको हल करते हैं। Two x square plus three x plus five, minus का अंदर गुणा करेंगे या फिर जब ब्रैकेट ओपन करते हैं और सामने में माइनस का चिन्ह रहता है तो अंदर का चिन्ह क्या होता है, बदल जाता है। तो ये होगा minus x square minus x और ये प्लस टू। ठीक, टू एक्स स्क्वायर और ये एक्स स्क्वायर, तो दो एक्स स्क्वायर में एक एक्स स्क्वायर माइनस करेंगे तो ये मिलेगा हमें एक्स का स्क्वायर। फिर थ्री एक्स और ये माइनस एक्स, थ्री एक्स में माइनस एक्स करेंगे तो ये होगा टू एक्स, बड़ी संख्या में प्लस है तो यहाँ पे प्लस आएगा।
फिर फाइव और टू को जोड़ेंगे तो ये होगा सेवन। तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो इसका आंसर मिलेगा हमें x square plus two x plus seven. ठीक, एक क्वेश्चन देख लेते हैं मल्टीप्लाई का, अर्थात गुणा का। तो देखिए गुणा करना, ठीक, गुणा करने के लिए मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बता देता हूँ। सबसे पहले हम क्या करते हैं, चिन्हों का गुणा करते हैं। किसका गुणा करते हैं, चिन्हों का गुणा। तो ध्यान दीजिए, पहला, जब माइनस और माइनस का मल्टीप्लाई होता है तो वो होता है प्लस। क्या होता है, प्लस। दूसरा, जब प्लस और प्लस का मल्टीप्लाई होता है तो वो भी होता है प्लस। तीसरा, जब माइनस और प्लस का मल्टीप्लाई होता है तो वो होता है माइनस। और एक चौथा, जब यहाँ पे प्लस हो और यहाँ पे माइनस हो तो उसका भी मल्टीप्लाई क्या होता है, माइनस होता है। इससे हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं, जब सेम चिन्ह की गुणा होता है, सेम चिन्ह अर्थात माइनस और माइनस, देखिए यहाँ पे सेम सेम चिन्ह है, तो जब माइनस और माइनस का गुणा होता है तो उसका आंसर क्या आता है, प्लस आता है। जब प्लस और प्लस का गुणा होता है तो उसका आंसर क्या आता है, प्लस आता है। जब अलग अलग चिन्ह अर्थात विपरीत चिन्ह, तो माइनस और प्लस का गुणा होगा तो माइनस होगा, या प्लस और माइनस का गुणा होगा तो क्या होगा, माइनस होगा। तो जब भी हम गुणा करेंगे तो सबसे पहले किसका गुणा किया जाता है, चिन्हों का गुणा किया जाता है। ठीक, तो देखिए इसको यहाँ पे है x plus five और यहाँ पे है x minus seven. तो इस x का सबसे पहले हम इस ब्रैकेट के साथ गुणा करेंगे। ठीक, इसको डिटेल से बता रहा हूँ मैं। तो x के इस ब्रैकेट के साथ गुणा करेंगे तो ये x गुणा x minus seven होगा। ठीक, फिर x के बाद यहाँ पे प्लस का चिन्ह है तो ये प्लस लगा देते हैं हम। ठीक, फिर फाइव का गुणा x minus seven से करेंगे तो ये फाइव और ये होगा x minus seven. अब इस x को अंदर ले जाएंगे तो यहाँ पे देखिए x के पहले कुछ भी चिन्ह नहीं है, मतलब यहाँ पे प्लस का चिन्ह है, तो ये प्लस है और यहाँ पे भी क्या है, प्लस है, तो प्लस और प्लस का गुणा होगा तो प्लस, उसे लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो फिर प्लस के बाद हम x का गुणा करेंगे तो x और x का गुणा होगा तो ये होगा x का स्क्वायर। क्या होता है, x का स्क्वायर। ठीक, जब x और x को हम जोड़ते हैं तो वो होता है टू एक्स, जब x और x को गुणा करते हैं तो वो होता है x का स्क्वायर। ठीक, इन दोनों को आप ध्यान रखेंगे, इसमें बहुत मिस्टेक करते हैं बच्चे। फिर ये x के बाद हम यहाँ पे देखिए सेवन है, तो यहाँ पे प्लस का चिन्ह और यहाँ पे माइनस, तो प्लस और माइनस का मल्टीप्लाई क्या होता है, प्लस और माइनस का मल्टीप्लाई होता है माइनस, तो यहाँ पे आएगा माइनस। फिर x और सात का गुणा करेंगे तो ये होगा सेवन एक्स, फिर ये प्लस है तो प्लस, ठीक, फिर ये फाइव है और यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे भी प्लस है, तो प्लस फाइव और प्लस एक्स है, ये फाइव एक्स होगा। ठीक, एक अचर पद है और एक चर पद है, ध्यान दीजिए।
जब अचर राशि और चर राशि का हम गुणा करते हैं तो उसका गुणा नहीं होता है, अर्थात जैसे कि ये पाँच है और ये एक्स है तो दोनों को साथ में लिखते हैं हम। क्या करते हैं, दोनों को साथ में लिखते हैं। तो फाइव और एक्स का गुणा नहीं होगा इसलिए दोनों को साथ में लिख देते हैं, तो ये होगा फाइव और एक्स। फिर यहाँ पे माइनस है तो प्लस और ये माइनस, तो प्लस और माइनस का गुणा क्या होता है, देखिए प्लस और माइनस का गुणा माइनस होता है, तो ये होगा माइनस। और पाँच का सात से गुणा करेंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस। ठीक, इतना तक आपको समझ आ गया। अब ध्यान दीजिए, जो सेम सेम है उसको हम जोड़ेंगे, अर्थात एक्स स्क्वायर है तो इधर भी एक्स स्क्वायर वाला पद रहेगा तभी इसके साथ वो जुड़ेगा। तो यहाँ पे इधर एक्स स्क्वायर वाला पद नहीं है तो ये अकेले एक्स स्क्वायर रहेगा यहाँ पे। फिर सेवन एक्स और ये फाइव एक्स है, तो सेवन एक्स माइनस में और फाइव एक्स प्लस में है, तो एक माइनस और एक प्लस होता है तो उसे हम माइनस करते हैं। तो सात में पाँच माइनस करेंगे तो कितना होगा, दो होगा। बड़ी संख्या माइनस है तो माइनस, और दोनों में एक्स लगा है तो ये एक्स कर दीजिए। फिर बचे यहाँ पे पैंतीस। ठीक, तो इसका आंसर क्या मिला, x square minus two x minus thirty five. ठीक, तो ये हो गया आपका जोड़ना, ये हो गया घटाना और ये होगा गुणा। अब हम देखते हैं भाग कैसे दिया जाता है, तो उसके लिए हम बहुपद के प्रश्नावली एक को पढ़ेंगे। ठीक, तो प्रश्नावली एक का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, बहुपद x square minus x plus one को x plus one से भाग देकर भागफल एवं शेषफल ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करेंगे हम, भागफल एवं शेषफल। तो उसके लिए मैं आपको इसको तो हल करेंगे, लेकिन इसको बनाने से पहले मैं आपको कुछ सूत्र बता देता हूँ। ठीक, और भागफल, शेषफल और भाजक, ठीक, ये होता क्या है उसे भी बता देता हूँ। ठीक, तो ध्यान दीजिए, जैसे कि हम नॉर्मली भाग देते हैं, ठीक, एक भाग देके मैं आपको दिखा देता हूँ। तीन सौ तेरह, तीन सौ तेरह को मैं तीन से भाग देता हूँ। ठीक, जब इसे तीन से भाग दूंगा तो ये तीन एकम तीन होगा, पहले अंक को पहले लेंगे हम तो ये तीन एकम तीन होगा। ठीक, फिर हम क्या करेंगे, इसको माइनस करेंगे। जब हम इसे माइनस करेंगे तो तीन और तीन क्या होगा, जीरो होगा, या फिर हम इसे ऐसे कट का चिन्ह भी लगा सकते हैं। फिर तेरह को हम क्या करते हैं, नीचे में ऐसे उतारते हैं जो बचे हुए अंक रहते हैं उसको। फिर तेरह को हम तीन से भाग देंगे तो तीन का पहाड़ा ऐसा पढ़ेंगे कि तेरह से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो तीन चौक बारह होगा। ठीक, ये मिलेगा हमें बारह। फिर माइनस करेंगे तो तेरह में बारह घटाएंगे तो ये मिलेगा हमें एक। अब ध्यान दीजिए, इन सभी को हम कहते क्या क्या चीज़ है उसे मैं भी उसे भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे जो रहता है उसे कहते हैं हम भाजक। क्या कहते हैं, भाजक कहते हैं इसे। ठीक, इसे कहते हैं हम भाजक, और इसको इंग्लिश में कहते हैं डिवाइज़र। ठीक, फिर बीच वाले, बीच वाले को कहते हैं हम भाज्य। ठीक, इसे कहते हैं डिवाइडेंड, डिवाइडेंड। ठीक, और इसको कहते हैं भागफल, भागफल इंग्लिश में इसे कहते हैं कॉटेन, क्वोटेंट। और लास्ट में जो शेष राशि बचा होता है इसको कहते हैं हम शेषफल, शेषफल, ठीक, इसे इंग्लिश में कहते हैं रिमाइंडर, ठीक। तो भाजक, भाज्य, भागफल और ये शेषफल, अब इन सभी को मिला के हम एक फार्मूला बनाते हैं। तो फार्मूला हमारा देखिए क्या होता है, ठीक, ये बीच वाला सबसे बड़ा होता है हमेशा, तो ये इसके बराबर में, बीच वाले के बराबर में ये सभी आपस में जुड़े हुए रहते हैं। जैसे कि ये बीच में क्या है, भाज्य है, तो भाज्य के बराबर में क्या क्या होगा, भाज्य बराबर, ठीक, एक है भाजक और यह है भागफल, तो ये दोनों आपस में गुणा होते हैं, ठीक, भाजक और भागफल। तो भाज्य बराबर होता है भाजक गुणा भागफल, ठीक, और लास्ट में जो शेषफल रहते हैं उसे हम जोड़ देते हैं, तो ये शेषफल, ठीक। तो इसका फार्मूला क्या बना देखिए, भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल धन शेषफल। तो बीच वाला बड़ा होता है इसलिए इन सभी के बराबर में इन दोनों का गुणा और इसका योग, भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल धन शेषफल, ये होता है हमारा फार्मूला। तो इस फार्मूला को याद रखेंगे और इन सभी को आप याद रखेंगे। तो इसी के आधार पर इसे भी हम सेम ऐसे ही भाग देंगे। तो चलिए देखिए इसको हम किस तरह से भाग देते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिए, x square minus x plus one को x प्लस वन से भाग देना है, अर्थात ये बड़ी राशि है, बड़ी राशि मतलब ये देखिए बीच वाला भाग क्या होता है, बड़ा होता है, तो बड़े को कहते हैं हम भाज्य। तो यहाँ पे हम हिंदी में इसको लिख सकते हैं, ये क्या है हमारा भाज्य है, यहाँ ये दिया है, दिया है, ये है भाज्य। भाज्य क्या है, x square minus x plus one, और ये क्या है, भाजक है, भाजक अर्थात ये है x प्लस वन, ठीक। तो ये भाज्य और ये भाजक हमको भाग देना है, तो भाग देना है तो भाज्य यहाँ पे बीच में रहेगा, तो हम इसको सेम इसी तरह भी भाग दे सकते हैं, x square minus x plus one, और ये हम भाग देंगे किससे, एक्स प्लस वन से, ठीक। इस तरह से भी आप भाग दे सकते हैं। तो चलिए देखिए इसमें हम करते क्या चीज़ हैं, इसमें भाज्य के प्रथम पद को और भाजक के प्रथम पद को, इन दोनों को भाग दे के पहले देखते हैं। तो ये एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे क्या है, एक्स है, तो ये ऐसे भाग जाएगा, काट काटने वाले को भी हम भाग कहते हैं। एक्स स्क्वायर ऊपर में होगा, नीचे में होगा एक्स है, तो ये एक्स है, एक्स से एक्स कटेगा तो यहाँ पे सिर्फ एक एक्स बचेगा। तो उत्तर क्या मिला हमें, एक्स मिला ना, क्या मिला उत्तर, एक्स है। तो जो उत्तर मिला उसको हम यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक। यह है हमारा आंसर एक्स है। तो पहला काम हमारा हो गया, ठीक। ये है हमारा पहला काम। हर बार आपको यही काम करना है, इसके पहले वाले पद को इसके पहले वाले पद के साथ ऐसे काट के देखना है और जो भी आंसर आएगा उसे यहाँ पे लिखना है। अब सेकंड काम देखिए, जो आंसर आता है उसको क्या करते हैं हम, इसके साथ गुणा करते हैं, अर्थात भाजक के साथ। तो x को भाजक के साथ गुणा करेंगे तो ये होगा x गुणा भाजक है x प्लस वन, अंदर गुणा करिए तो ये x और x का गुणा एक्स स्क्वायर फिर प्लस x और एक का गुणा क्या होगा, x ही होगा। तो आंसर क्या मिला हमें, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स है। और जो आंसर आता है उसे हम जस्ट इसके नीचे में लिखते हैं। तो आंसर आया हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस एक्स। ठीक, इसको मैं मिटा देता हूँ। ठीक, तो दो स्टेप में हम इसमें काम करते हैं। पहला, पहले से पहले को भाग देते हैं, जो आंसर आता है उसको यहाँ पे लिखने हैं। दूसरा, जो आंसर आता है उसको इससे गुणा करते हैं और गुणा करने के बाद उस आंसर को फिर यहाँ पे लिखते हैं। ठीक, अब तीसरा काम करेंगे हम, इसको माइनस करेंगे। भाग में देखिए क्या करते हैं हम, ऊपर वाले से नीचे वाले को माइनस करते हैं ना, तो इसमें भी हम माइनस करेंगे। तो जैसे ही माइनस करेंगे तो एक्स स्क्वायर के पहले यहाँ पे प्लस है तो वो माइनस में चेंज होगा, ये प्लस किस में चेंज होगा, माइनस में। तो फर्स्ट एक्स स्क्वायर प्लस और एक्स स्क्वायर माइनस दोनों आपस में कटेंगे। अब इसको देखिए, जो प्लस है वो किस में चेंज हो गया है, माइनस में। तो दो माइनस को क्या करते हैं हम, जोड़ते हैं। तो एक माइनस एक्स है और यहाँ पे भी माइनस एक्स है, तो एक्स और एक्स को हम जोड़ेंगे तो ये होगा टू एक्स होगा। ठीक, और दोनों में माइनस का चिन्ह है तो सामने में लगा देते हैं माइनस। अब बचा हुआ संख्या क्या है हमारा, एक है, तो एक को क्या करेंगे हम, देखिए जहाँ तेरह को हम नीचे में उतारे थे ना, तो इसको भी क्या करेंगे, ऐसे नीचे में उतारेंगे तो इसके चिन्ह के साथ, तो ये प्लस वन के साथ नीचे उतर जाएगा। ठीक, अब हमको मिल गया minus two x plus one. फिर अब हमारा काम यही रहेगा, इसका प्रथम पद और इसके प्रथम पद, इन दोनों को हम भाग दे के देखेंगे तो यहाँ पे x है और यहाँ पे माइनस टू एक्स है, चिन्ह सहित लेंगे। तो इसके लिए फिर पहला काम करते हैं हम, माइनस टू एक्स ऊपर में रहेगा और नीचे में क्या रहेगा, ये एक्स रहेगा। ठीक, एक्स से एक्स कटेगा तो यहाँ पे बचेगा सिर्फ माइनस टू। तो आंसर क्या मिला हमें, माइनस टू मिल गया। अब इस माइनस टू का इसके साथ हम गुणा करेंगे, वो हमारा दूसरा काम रहेगा। माइनस टू का गुणा एक्स प्लस वन के साथ, तो माइनस टू का एक्स के साथ गुणा होगा तो ये माइनस टू एक्स माइनस और प्लस का गुणा माइनस दो एकम दो, तो इसका आंसर मिला हमें minus two x minus two, उसे यहाँ पे लिख दीजिए। ठीक, अब माइनस करना है अर्थात चिन्ह बदलना है तो माइनस के चिन्ह प्लस में चेंज होगा, माइनस के चिन्ह होगा प्लस में चेंज। ध्यान दीजिए चिन्ह चेंज हो जाता है यहाँ पे, यदि प्लस है तो माइनस और माइनस है तो प्लस, फिर ये कटेगा, इसको हम छोड़ भूल जाएंगे, ये प्लस बन गए तो माइनस टू एक्स और प्लस टू एक्स कट जाएंगे। यहाँ पे फिर माइनस को छोड़ेंगे तो ये प्लस होगा, तो दो और एक को जोड़ेंगे तो ये क्या मिलेगा हमें, तीन मिलेगा। अब ये जो है वो एक्स प्लस वन के साथ भाग नहीं जाएगा, क्यों? क्योंकि ये है हमारा भाजक, तो भाजक का जो x के घात में है उससे यदि कम घात हमको मिल गया, ध्यान देंगे भाजक के शुरुआत में x है, x के घात में यहाँ पे वन है, इस इससे यदि हमको कम घात यहाँ पे मिल गया तो वहीं तक वो कंप्लीट होगा, उसके आगे भाग नहीं जाएगा। तो यहाँ पे देखिए तीन है, x तो है ही नहीं है, तो ये आगे भाग नहीं जा सकता। तो ये है हमारा भाजक, ये है भाज्य और इस ये क्या है, भागफल है। लास्ट में लिख सकते हैं अतः एक्स माइनस टू होगा भागफल, भागफल क्या होगा एक्स माइनस टू, और लास्ट वाला क्या है शेषफल है, तो शेषफल क्या होगा हमारा, शेषफल होगा थ्री। ठीक, तो भागफल एक्स माइनस टू, शेषफल हो गया है थ्री। ये हमारा रफली कार्य है। ठीक, ये हम रफ में काम करेंगे और मेन हम हल करेंगे इसको, इसको आप रफ में हल करके देखेंगे। ठीक, इस तरह से इसे हल करेंगे, तो नोट कर लीजिए इसे। ठीक, फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड नंबर का। तो दूसरा क्वेश्चन क्या है देखिए, बहुपद six x square minus five x plus one को टू एक्स माइनस वन से भाग देकर भागफल एवं शेषफल ज्ञात कीजिए। तो इसको भी सेम हम उसी विधि से भाग देंगे। ठीक, तो चलिए हल करते हैं इसको। छः x square minus five x plus one, तो होगा six square minus five x plus one और ये भाग। ठीक, ठीक, इसको हम इस तरह से भी लिखते हैं। ठीक, इस तरह से भी लिख सकते हैं हम इसको ऐसे, जो आंसर आएगा भागफल उसको यहाँ पे भी लिख सकते हैं। ठीक, तो आप दोनों विधि से बना सकते हैं, आप इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे क्या आएगा two x minus one, two x minus one. ठीक, अब चलिए हमारा फर्स्ट काम क्या होता है, इसके प्रथम पद, इसके प्रथम पद के साथ हमें इसे भाग देना है। तो यहाँ छः एक्स स्क्वायर है, तो हमारा पहला काम होता है छः एक्स स्क्वायर को भाग देंगे हम इसके प्रथम पद टू एक्स से, टू एक्स से। तो एक्स से एक एक्स कटेगा तो यहाँ पे एक एक्स मिलेगा ऊपर वाला, दो से छः कटेगा तो दो तिया छः, तो आंसर मिला हमें थ्री एक्स। तो इसका आंसर आएगा ये थ्री एक्स। ठीक, अब इस थ्री एक्स को क्या करते हैं हम, इसके साथ गुणा करते हैं। तो इसके साथ गुणा करेंगे वो हमारा दूसरा काम होगा। ठीक, तो चलिए तीन एक्स को इसके साथ गुणा करिए, तीन एक्स गुणा ये होगा टू एक्स माइनस वन। ठीक, तीन एक्स का दो एक्स के साथ गुणा तो तीन दूनी छः, फिर एक्स और एक्स का गुणा है एक्स स्क्वायर, फिर माइनस है तो माइनस, तीन एक्स का एक के साथ गुणा तो तीन एक्स एकम तीन एक्स होगा। आंसर क्या मिला हमें, छः x square minus three x. ठीक, अब माइनस कर दीजिए तो प्लस का चिन्ह किस में चेंज होगा, माइनस में, माइनस का चिन्ह किस में चेंज होगा, प्लस में। ठीक, यहाँ पे चिन्ह को चेंज करना होता है, अर्थात वो माइनस ही होता है। तो पहला छः एक्स स्क्वायर प्लस में है और छः एक्स स्क्वायर माइनस में चेंज हो गया, दोनों आपस में कट जाएंगे। अब ये माइनस को हम किस में चेंज किए, प्लस में, तो ये माइनस फाइव एक्स और प्लस थ्री एक्स है, एक माइनस और एक प्लस होता है तो उसे क्या करते हैं हम, घटाते हैं। तो पाँच में तीन माइनस करेंगे दो, साथ में एक्स है तो ये एक्स रहेगा, बड़ी संख्या माइनस है तो ये माइनस, फिर प्लस वन बचे उसे उतार देते हैं चिन्ह सही, तो ये प्लस वन नीचे आ गया। ठीक, तो अब फिर क्या करेंगे, माइनस टू एक्स को इस टू एक्स के साथ भाग देंगे। तो इसके लिए फिर पहला काम हमारा रहेगा ये टू एक्स माइनस में इस माइनस टू एक्स को इससे भाग देंगे तो ये टू एक्स है, आंसर क्या आएगा, टू एक्स से टू एक्स कटेगा तो वन आएगा और यहाँ पे माइनस है तो माइनस, तो आंसर मिलेगा हमें माइनस वन। अब माइनस वन का इसके साथ गुणा, तो डायरेक्ट मैं गुणा कर दूँ, माइनस वन और टू एक्स का गुणा होगा तो ये मिलेगा हमें माइनस टू एक्स। फिर माइनस वन का माइनस वन से गुणा तो माइनस और माइनस प्लस होगा और एक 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 होगा, ठीक, चिन्ह बदलिए, माइनस का प्लस, प्लस का माइनस, ठीक है, माइनस प्लस में चेंज हुआ तो ये कट जाएगा, ये प्लस माइनस में चेंज हुआ ये भी कट जाएगा, तो शेषफल मिलेगा हमें जीरो। ठीक, तो इसका भागफल क्या मिला हमें, अतः भागफल है थ्री एक्स माइनस वन और शेषफल है जीरो। ठीक, इस तरह से ये हमारा कंप्लीट होता है। यहाँ पे हल करके लिख लेंगे, दिया है करके भी आप लिख सकते हैं। ये क्या होगा, भाज्य होगा और ये होगा भाजक। ठीक, फिर देखते हैं थर्ड नंबर का क्वेश्चन, तो इसको भी चलिए सॉल्व कर लेते हैं हम। ठीक, तो चलिए इसको लिखते हैं। तो ये टू वाई का क्यूब, फिर फोर वाई का स्क्वायर, फिर ये थ्री वाई, फिर ये प्लस वन। ठीक, और किससे भाग देना है इसे, वाई प्लस वन के साथ, तो ये वाई और ये प्लस वन। ठीक, अब पहला काम क्या है हमारा, इसका प्रथम पद और इसके प्रथम पद, इन दोनों को पहले हमें भाग दे के देखना है। तो फर्स्ट काम यहाँ पे हम करेंगे, ऊपर में होगा टू वाई का क्यूब और नीचे में होगा ये वाई। ठीक, वाई से एक वाई कटेगा तो यहाँ पे वाई स्क्वायर बचेगा, अर्थात टू वाई का स्क्वायर। तो आंसर क्या आया, टू वाई का स्क्वायर। ठीक, वाई से वाई कट गया तो आंसर क्या मिला हमें, टू वाई का स्क्वायर। इस टू वाई स्क्वायर का वाई प्लस वन के साथ गुणा, तो सेकंड नंबर, ठीक, टू वाई स्क्वायर और गुणा करेंगे हम वाई प्लस वन के साथ, तो गुणा करिए, दो वाई स्क्वायर के अंदर होगा तो ये होगा टू वाई का क्यूब, वाई स्क्वायर और वाई का गुणा होगा, यहाँ पे घात वन है तो वाई स्क्वायर दो और एक तीन, घात जुड़ते हैं जब आधार समान होता है, यहाँ पे प्लस है तो प्लस टू वाई स्क्वायर और एक का गुणा ये टू वाई स्क्वायर ही होगा। जब भी एक का गुणा होता है तो एक को हटा दिया करो। ठीक, तो आंसर आया two y cube plus two y के स्क्वायर, तो two y cube plus two y का स्क्वायर। ठीक ठीक, घटा दीजिए, यहाँ पे माइनस, ये प्लस का माइनस, फर्स्ट वाला हमेशा कटेगा। हाँ, तो प्लस किस में चेंज हुआ, माइनस में, तो चार में दो माइनस करेंगे तो ये दो मिलेगा, और यहाँ पे वाई स्क्वायर है तो ये वाई का स्क्वायर, फिर जो बचा है उसे हम उतार देते हैं। तो थ्री वाई को पहले एक एक पद उतारते हैं, तो प्लस थ्री वाई को पहले उतारते हैं, तो ये प्लस थ्री वाई होगा। ठीक, इसको ऐसे लकीर खींच देता हूँ, रफ कार्य है। फिर अब फिर हम क्या करेंगे, इसके प्रथम पद और इसके प्रथम पद इसको भाग देंगे। ठीक, तो इसके प्रथम पद और इसके प्रथम पद, तो यहाँ पे देखिए टू वाई का स्क्वायर है, ठीक, टू वाई का स्क्वायर बटे ये वाई, तो एक वाई से एक वाई कटेगा तो ये बचेगा सिर्फ टू वाई, तो प्लस में बचेगा यहाँ पे टू वाई, तो प्लस में क्या बचेगा यहाँ पे टू वाई बचेगा। अब टू वाई का वाई प्लस वन के साथ हम गुणा करेंगे, तो टू वाई का वाई के साथ गुणा होगा, डायरेक्ट गुणा कर रहा हूँ, टू वाई को ध्यान रखेंगे, टू वाई का हम सिर्फ वाई के साथ गुणा करेंगे तो ये होगा टू वाई का स्क्वायर, फिर प्लस है तो ये प्लस, फिर टू वाई का एक के साथ गुणा करेंगे तो टू वाई एकम टू वाई, फिर चिन्ह माइनस और ये माइनस, फर्स्ट वाला फिर कटेगा।
थ्री वाई में टू वाई माइनस करिए तो सिर्फ मिलेगा हमें वाई, एक पद और बचा है प्लस वन, उसे भी उतार लेते हैं, ये प्लस वन, ठीक। अब फिर इसके प्रथम पद और फिर इसके प्रथम पद, ठीक, तो y से y, तो इसका फिर पहला काम है y बटे y, तो ये कटेगा y से y, तो क्या मिलेगा वन, तो इसका आंसर आएगा प्लस वन। क्या आएगा प्लस वन। प्लस वन का y प्लस वन के साथ गुणा करेंगे तो वन का जब इसके साथ गुणा करेंगे तो ये आंसर सेम रहेगा, क्योंकि एक का किसी भी संख्या के साथ गुणा होता है तो एक वहाँ से हट जाता है और सिर्फ संख्या बचता है, तो यहाँ बचेगा y प्लस वन, तो ये होगा y प्लस वन, फिर माइनस और ये माइनस, ठीक, ये भी कटेगा ये भी कटेगा, तो शेषफल मिलेगा हमें जीरो। तो इसका भागफल क्या आया, अतः भागफल two y square plus two y plus one, शेषफल, शेषफल है जीरो, ठीक। तो आज की क्लास में हम सिर्फ इतने ही क्वेश्चन देखते हैं। यदि आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा तो इसके आगे के क्वेश्चन को आप बनाकर देखिएगा। यदि आपसे नहीं बनता है तो फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में और देखेंगे इसके आगे के क्वेश्चन, दूसरा, तीसरा और आगे का क्वेश्चन है चौथा नंबर का, ठीक।